यार sunrisers hyderabad जीतनी चाहिए थी,
मैंने देखो पहले ही बोला था SRH चोक करेगी। 2020 में बहुत सारी चीज़ें पहली बार हुई है, मुझे लगता है इस बार पहली बार दिल्ली जीतेगी।
वो तो फाइनल में ही पता चलने वाला है क्या होगा।
और फाइनल्स के लिए हमारे चैनल पे बने रहें क्योंकि हम फाइनल्स का भी रिव्यू करने वाले हैं। सो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना मत भूलेगा क्योंकि आप हमारा वीडियो मिस कर बैठेंगे।
तो दोस्तों, मेरा नाम है वीरेन
और मेरा नाम है रुतेश।
और हम कर रहे हैं ipl के क्वालिफायर 2 का रिव्यू, दिल्ली दिल वालों की वर्सेस हैदराबाद के नवाब।
दिल्ली के टीम में थे आज दो चेंजेस, शॉ और सैम्स की जगह पे आए हेटमायर और दुबे, और SRH की टीम थी अनचेंज्ड।
तो दिल्ली ने टॉस जीता और डिसाइड किया बैटिंग करने का, क्योंकि उनका चेजिंग में रिकॉर्ड बहुत ही ख़राब रहा है और वो हर मैच हारे हैं।
shikhar dhawan आज मूछ तान के आए थे, अच्छा खेलने का ठान के आए थे, बनाए सबसे ज़्यादा रन 78। क्रिकेट के गब्बर आज शोले के गब्बर के मूड में थे, बोला अब तेरा क्या होगा कालिया।
गबर के बाद सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन दिया हेटमायर और स्टोइनिस ने, मिलकर मारे 2 छक्के और 9 चौके।
सनराइजर्स के सामने पिछले 5 मैच में किसी भी टीम ने 150 से ज़्यादा स्कोर नहीं किया है, पर आज दिल्ली की बैटिंग की गर्मी ने ऐसे पसीने बहा दिए कि हाथ में आए कैचेस भी छूट गए। 3 कैचेस छोड़े टोटल।
राशिद खान साहब की बॉलिंग तो अच्छी थी, लेकिन उन्होंने भी एक कैच ड्रॉप करके अपनी टीम के ख़राब परफॉर्मेंस में अपना योगदान दिया। खराब परफॉर्मेंस की बात हो ही रही है तो होल्डर और नदीम की जो पिटाई हुई है,
तौबा तौबा तौबा, सारा मूड खराब कर दिया।
दिल्ली का टोटल स्कोर रहा 189 फॉर 3।
अब थी सनराइजर्स के बैटिंग की बारी, पर मुझे लगता है सनराइजर्स के रिफ्रेशमेंट में कुछ तो गड़बड़ थी।
क्यों, ऐसा तो क्या हुआ
उनका पेट खराब हो गया था, पिच पे कोई बैट्समैन ठीक ही नहीं रहा था।
बे यार?
सॉरी।
तो हर बार की तरह सनराइजर्स के लिए 19 शाइनिंग आर्मर बने Kane Williamson और बनाए 67 रन। मनीष पांडे और समाज ने बहुत ताकत लगाई पर वो कुछ कर नहीं पाए।
इस सीजन rabada दिल्ली के ब्लैक पैंथर बने, आज भी 4 विकेटें चटकाई।
Rabada forever.
Stoinis ने बैटिंग में तो अच्छा परफॉर्म किया ही, पर बॉलिंग में भी 3 विकेटें लेके अपने टीम को विक्ट्री की तरफ किया।
तो अब देखते हैं ipl के फाइनल में क्या होता है। मुंबई जीत के वापस हिस्ट्री रिपीट करेगी या दिल्ली पहली बार जीत के हिस्ट्री क्रिएट करेगी।
तो दोस्तों, अगर आपको हमारा ये रिव्यू पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करें, और इस मैच के बारे में अगर आप कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में प्लीज़ कमेंट करें, और जुड़े रहें हमारे साथ क्योंकि फाइनल्स की मैच का भी हम रिव्यू लाने वाले हैं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
Thank you.
Thank you.